Hello friends, welcome to Mantra's vlog. Hope you all are doing well. आज मैं जर्मनी का एक नया सिटी घूमने जा रहा हूँ और उसका नाम है कोलन। वो बहुत बड़ा सिटी है। Cologne is 90 kilometre far away from Hilchenbach. Cologne जाने का रास्ता बहुत ही ब्यूटीफुल था। आज मामा मामी की छुट्टी थी, इसलिए हम सब लोग घूमने जा रहे थे। रास्ते में मैंने बहुत सारी ब्रांड्स की कार देखी। सिटी एरिया की स्पीड 50 टू 100 थी, लेकिन हाईवे पर वो स्पीड अनलिमिटेड हो जाती है। मामा और मामी ने 150 टू 160 की स्पीड में कार चलाई थी। हाईवे पर इमरजेंसी कॉलिंग बूथ की सिस्टम थी। And finally we entered in Cologne. हम राइन रिवर क्रॉस कर रहे थे। उस दिन क्लाउडी वेदर था, इसलिए हम सोच रहे थे कि रेन आएगा या नहीं। कोलन के सिटी सेंटर में पार्किंग मिलना भी बहुत मुश्किल है। And we got a parking for a day. Parking मिलने के बाद हम स्मिथ टॉय शॉप में आए। वो टॉय शॉप देखकर मैं इतना ही एक्साइटेड हो गया कि पूछो ही मत। आप वीडियो में देख रहे हो कि मैं कितना कंफ्यूज्ड हूँ, कौन सा टॉय लूँ और कौन सा टॉय नहीं लूँ। मैं एक नर्फ गन के लिए सर्च कर रहा था और फाइनली मुझे वो मिल ही गया। मैंने थोड़ी देर बास्केटबॉल भी खेल लिया। मामा मेरे साथ बच्चे बन गए थे और मेरे साथ सब गेम खेल रहे थे। I was the winner and Mama was the loser. I won in three rounds and Mama won in zero round. We bought some toys for all my cousins. फिर हम वहाँ से डीकैथलॉन में आए। वहाँ स्पोर्ट्स के रिलेटेड इक्विपमेंट्स, क्लोथ्स और बहुत सारी चीज़ थी। वहाँ हम बॉक्सिंग के सेक्शन में पहुँचे। मैंने और मामा ने बॉक्सिंग किया। बॉक्सिंग में मामा जीत गए थे।
और मैं हार गया था। फिर हम वहाँ से सिटी सेंटर जाने के लिए निकल गए। हम मैप फॉलो कर रहे थे। स्ट्रीट में बहुत सारी शॉप्स थी और स्ट्रीट क्राउडेड भी था। मामा मुझे सिटी के बारे में कुछ रूल्स और इंफॉर्मेशन दे रहे थे। थोड़ा रेन भी आना शुरू हो गया था। आज सैटरडे था, इसलिए और ज़्यादा क्राउड था। रास्ते में एक फ्लावर शॉप भी आई थी और उसमें बहुत सारे फ्लावर्स और बुके थे। अपनी राइड के लिए आप साइकिल और स्कूटर्स भी ले सकते हो। After we enter to a candy shop मैंने वहाँ पर डिफरेंट टाइप्स की मार्शमेलोज, चॉकलेट्स और कैंडीज देखी। वो बहुत ही पॉपुलर ब्रांड थी। I bought some candies from here. They all were very colourful. मुझे जो भी कैंडी अच्छी लग रही थी उस सब में मामी इंग्रेडिएंट चेक कर रहे थे। Finally we reached at slush counter and I bought blueberry flavoured slush. It was very yummy. फिर हम वहाँ से चर्च देखने के लिए निकले और हम पहुँच गए Cologne Cathedral. ये चर्च इतना फेमस है कि हर रोज़ ट्वेंटी थाउजेंड पीपल देखने आते हैं। इस चर्च में टू स्पायर्स थे और उसकी हाइट 515 फीट थी। It is second tallest church in Europe. इसका आर्किटेक्चर और कंस्ट्रक्शन बहुत ही इंटरेस्टिंग था।
फिर हमने वो चर्च अंदर जाके भी विज़िट किया। मैं फ़र्स्ट टाइम चर्च में जा रहा था। जितना बाहर से खूबसूरत था, उससे कहीं ज़्यादा अंदर से खूबसूरत था। जब भी आप जर्मनी आए, तब ये प्लेस ज़रूर विज़िट कीजिए। तब वहाँ कुछ प्रेयर चल रही थी। सब लोग कुछ सुन रहे थे। जो भी टूरिस्ट लोग आ रहे थे, वो कैंडल्स भी कर रहे थे। चर्च की विंडो में ग्लास पेंटिंग भी किया हुआ था। हर एक ग्लास पेंटिंग में एक स्टोरी है। जब हमने ये ग्लास पेंटिंग्स नज़दीक से देखी, वो बहुत ही डिटेल्ड दिख रही थी। फिर मैंने चर्च अंदर की सारी प्लेस एक्सप्लोर की। यहाँ भी सब लोग कैंडल कर रहे थे। हमने जीसस क्रिस्ट की स्टैचू भी देखी। हम चर्च से क्रूज राइड के लिए निकल गए। मैंने आपको कोलन की एंट्री के वक्त कहा था कि जो रिवर हम पास कर रहे थे, वो राइन रिवर थी तो ये वही रिवर है। हम क्रूज की वेट कर रहे थे, इसलिए मैंने और मम्मा ने कुछ रील्स बनाई। फाइनली हम क्रूज में एंटर हो गए। और ये मैं आपको हमारी क्रूज का व्यू दिखा रहा हूँ। क्रूज की राइड ऑलमोस्ट वन आवर की थी। एज यूजुअल मैंने क्रूज में भी विंडो सीट ले ली थी। क्रूज में हमने कॉफ़ी भी मंगाई और एंजॉय किया। ये क्रूज का कवर्ड पोर्शन था। इसके ऊपर ओपन डेक था। इसके ओपन डेक जाके हम फोटोग्राफी और व्यू को एंजॉय भी कर सकते हैं। फिर हमने कुछ रील्स शूट की। राइन रिवर से बहुत सारी शिप्स और बाज पास हो रहे थे। कोलन सिटी का व्यू बहुत ही ब्यूटीफुल देख रहा था। ये क्रूज की कैपेसिटी 150 पर्सन्स थी। जब रेनी सीज़न में रेन कम होता है तो रिवर में पानी कम हो जाता है। बड़े बड़े ट्रांसपोर्टेशन शिप बंद हो जाते हैं।
क्लाउडी वेदर था, इसलिए हवा बहुत तेज चल रही थी, इसलिए हम नीचे आ गए। फिर मैंने कुछ शिप्स देखे, एक कोल का भरा था और दूसरा गैस का। हमारा क्रूज का वन आवर कब ख़त्म हो गया कुछ पता भी नहीं चला। फिर हम वहाँ से लव लॉक ब्रिज में गए। वहाँ बहुत सारे लॉक्स थे। This Love Lock Bridge is city's most romantic spot for the locals and as well as for the tourists. People believe that people come with their loved one with lock and key. They put a lock on the bridge and then throw the key in the river. Years later, people come to see that again. And it will be a big luck if you find it again. Love lock symbolize everlasting love. ये ब्रिज से राइन रिवर का व्यू है, बहुत ही ब्यूटीफुल। फिर हम वहाँ से निकल गए। ये रिवर का डेप्थ भी बहुत था। रास्ते में हमने ट्रैम देखी। ये बहुत लंबी ट्रैम थी। और फिर मैंने एक लेगो का शॉप देखा और मैं और मामा वो विजिट करने चले गए। फिर हम अपने पार्किंग पहुंच गए और हिल्शनबाग के लिए निकल गए। रोड थोड़ा स्लिपरी था, इसलिए मामा ध्यान से चला रहे थे। और फिर मैंने राइन रिवर को बाय बाय कर दिया। वहाँ एक रोपवे भी था। आज मुझे बहुत ही मज़ा आया। वहाँ रोड का कंस्ट्रक्शन चल रहा था, इसलिए थोड़ा ट्रैफिक था। There were some symbols regarding to deers because they can cross the road. आज का दिन ऐसे ही ख़त्म हो गया। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए। Bye bye, see you in the next vlog.